ये कहानी एक ऐसे बच्ची के बारे में है जो अपनी ही मेड के साथ दिन राद घपा घप करते रहता है यहाँ तक ये अपने बर्दे के दिन में नहीं छोड़ता आगे उन दोनों के बीच में क्या होगा? वो हम आज ही इस एक्स्प्लिनेशन में देखने वाले हैं मैं आज जिस मूवी को एक्स्प्लिन करने वाली हूँ इस मूवी का नाम है तामेड और ये मूवी 2014 में रिलीज हुई थी मूवी के स्टार्टिंग में हम जैक को देखते हैं जो की एक स्कूल स्टूड़न्ट है और जैक के मौम के दैट कुछ समय पहले हो गई थी जिसके बाद उसके डैट ने दूसरी शादी कर ली थी अभी जैक अपने डैट के पास बोदे सेलिब्रेट करने के लिए जा रहा था जब जैक के पापा ने दूसरी शादी की थी तब से जैक उनसे नफरत करने लगा था उसके बाद जैक अपने डैट के पास पहुँच जाता है और वो कमरे में जाके स्मोक करने लगता है तभी जैक को बाहर एक लड़की दिखाई देती है और उसे देखने के बाद वो उसके तरफ अट्रैक्ट होने लगता है अगले दिन जैक अपना कैमरा लेके फोटो फीचने के लिए बाहर निकल जाता है। इसी दोरान जैक के पास एक खुबसूरत सी लड़की आती है। और वो जैक से मजे लेने लगती है। पर जैक उस पर जादा इंटरेस्ट नहीं दिखाता। तब ही वहाँ से मारिया गुजरती है और जैक अपना पूरा इंटरेस्ट उस पर दिखाता है। गराने पर मारिया जैक को बोलती है कि तुम्हें कुछ और समय उस लड़की के साथ बिताना चाहिए था। लेकिन जैक के मन में तो कुछ और ही चल रहा था। जैक मारिया से बोलता है कि तुम बिलकुल मेरी मॉम की तरह हो और उसके बाद जैक उसे अपनी मॉम की फोटो दिखाता है। ये देखने के बाद मारिया उसे अपने बारे में बताती है और वो उसे बताती है कि वो बहुत कम उमर में पेट से हो गई थी। पर मेरे boyfriend ने भी मेरा साथ नहीं दिया और उसके बाद उसने मुझे छोड़ दिया था और उसके पैदा होने के कुछ दिन बाद ही मेरे बच्चे की death हो गई थी ये सब बाते होने के बाद ये दोनों एक दूसरे से काफी ज़ादा खुल मिल जाते हैं तबी यहां से scene swift होता है और हम Jack की dad को देखते हैं और वो Jack को बताते हैं कि मैं अभी बहुत ज़ादा busy चल रहा हूँ जिस वज़े से मैं तुम्हें ज़ादा time नहीं दे पा रहा हूँ पर इस बात पे Jack अपने dad से लड़ने लगता है अगले दिन Jack के dad उसे बताते हैं कि मैं किसी काम से बाहर जा रहा हूँ जिसके वज़े से घर में सिर्फ मारिया और Jack बचे थे रात को सोते वक्त Jack मारिया की फोटोस देखकर अपने पपो को मसाज दे रहा होता है अगले दिन मारिया का एक्स हस्पेंड उसके पास आके बोलता है कि मैं फिर से तुम्हारे साथ रहना चाता हूँ और अगर हम चाहे तो हम अपनी जिन्दगी के एक नए शुरुवात कर सकते हैं लेकिन मारिया उसे कहती है चल बोज़डी के ये सारे बाते चुपके से जैक भी सुन रहा था अगले दिन मूद इन आता है जिसके लिए जैक यहां आया था मतलब उसका बर्दे तब मारिया सुवे सुवे उसे पूछती है कि तो तुम्हें बर्दे इप में क्या चाहिए जिस पर जैक उसके पास जाने लगता है लेकिन मारिया उसे ऐसे करने से मना कर देती है लेकिन जैक खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाता और वो मारिया को इदर दर चूने लगता है जिस पर मारिया उसे बर्दे वाले दिन भी एक चाटा मार देती है लेकिन तभी अचानक से जैक को बुलाने के लिए वही लड़की उसके घर आ जाते है जो जैक से मज़े ले रही थी और जैक भी उसके साथ पहाँड चले जाता है ये देखने के बाद मारिया को बहुत जादा बुरा लगता है लेकिन वो कर भी क्या सकती थी घर आने के बाद जैक देखता है कि मारिया रो रही है और जैक उसे चुप कर आने के बहाने उसे मसाज देने लगता है ये देखने के बाद मारिया पे फिकल जाती है और वो दोनों घपाघप करते हैं अगले दिन मारिया किचन में अपना काम कर रही होती है तभी अचानक से वहाँ जैक आता है और ये दोनों वहीं पर घपाघप करने लगते हैं लेकिन इनका शो पीच में ही रुख जाता है क्योंकि तभी वहाँ जैक के डैड आ जाते हैं लेकिन डैड के आने से पहले ये दोनों एक दूसरे से दूर हो चुके थे उसके बाद जैक के डैड जैक को बर्दे विश्च करते हैं और उसे एक बर्दे गिफ देते हैं पर जैक फिर से अपने डैड से पत्तम इजी करने लगता है उसके डैड उसे अपने साथ बाहर चलने के लिए बोलते हैं लेकिन जैक उस पे भी उने मना कर देता है क्योंकि उस पर जैक को बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था जिसके बाद ये दोनों फिर से वहाँ पर घपा घप करते हैं मारिया काफी जाता इमोशनल हो चुकी थी इसलिए ये दोनों बार बार घपा घप करते हैं और मारिया जैक को समझाती है कि तुम भे अपने पापा से ऐसे बिहेद नहीं करना चाहिए उसके बाद जब जैक घप घर आता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश था और उसे खुश देकर उसके डैड भी बहुत ज़्यादा खुश होते हैं अगले दिन जैक को यहाँ आए हुए बहुत दिन हो चुका था और वो यहाँ से वापस जाने की तयारी करने लगता है और वो अपने डैड का गिफ भी अपने साथ रख लेता है जैक को वहाँ से जाता देख उसके डैड उसे कले से लगा लेते हैं और ये देखे मारिया भी बहुत जादा खुश होती है क्योंकि ये सब कुछ मारिया के विज़े से ही हो पाया था उसके बाद मारिया भी अपनी मॉम के पास जाती है और वो अपनी मॉम से बताती है कि मैं पेट से हूँ जिस बाद से उसकी मूम जादा खुश नहीं होती लेकिन मारिया इस बाद से बहुत जादा खुश थी और मारिया के बेट में जैक का ही बच्चा था और इसके बाद ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है ऐसे ही और स्टोरी सुनने के लिए हमारे पेच को लाइक करें धन्यवाद